दार जी पनीर तो लेलो दार जी यार कुछ तो बोलो ना वो या तो गड़ी को यूज करो या पिर उसको बेच दो अब देखो नही गड़ी बार मिटिया खा रही है ओए मांटू यार तुझे कितनी वार समझाया है नहीं गड़ी गए राज में रख दे पुरानी बार टार जी गड़ नहीं पुरानी दिन नहीं है अचलो ठीक है जी जब आप दोनों ने फैसला करे लिया है तो फिर अब मैं क्या बोलू और फिर सिर्फ पुरानी गड़ी ही क्यों और घर में जो पुरानी चीज़ें उन्हें भी चलता करो कुछ बोलो तो इमोशनल हो जाते सबर गर पुतर मैं गल का रांगी बिटा खालो ना सिमी नेट पे एक बायर देखा पर्षो आएगा संडे को वो आपने कार का एट दिया था जी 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 प्लीज आएए हाँ अंदर डॉक तो नहीं है ना नए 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 आएए प्लीज आएए ना प्लीज थोड़ा थ्यान से सॉरी थोड़ा डस्ट है यह देखिए एक बात तो माननी पड़ेगी इतने सालों बाद भी इतनी संभाल के रखिया अपने गाड़ी वो हमारे दार जी सर किसी को हाथी नहीं लगाने देते मैं यह अंदर जाके देख सकता हूँ ना अरे हाँ बिल्कुल अपकोस मतब गाड़ी के पेपर से ही पे होंगे हाँ जी वो इसमें है अरे वाँ कमाल है इसे भी संभाल कर रखा है लगता है किसी बच्चे घाए नहीं यह नवी गड़ी दिया मवारका था नो साध्डी कित थे यह तो साध्डे मॉन्टूदी है आसेंट एसेंट है आसेंट नहीं एकसेंट है यादा कि लेना मोल मितिरा यादा कि लेना मोल आबैठ मेरे कोल मितिरा यादा कि लेना मोल सुपने सारे दिन पे आरे आवे मूना मोल मितिरा आबैठ मेरे कोल मितिरा यादा कि लेना मोल तार जी जाठ धंडी हो गए है हम पता नहीं सौधाकार आया अजी बिजी वो किनी कीमत लगाई है उनों ने तार जी बीस साल की यादें चोड़ के लगाई तो उसके बज़ेट में ही फिट नहीं आई अपने कटी पिछले बीस सालों से आपकी यादों का रिष्टा रहा है युन्डेई के साथ लिख भेजिए अपनी युन्डेई सेंट्र